ये हैं, ये गुजिया बनाई जा रही हैं जो होली स्पेशल हैं। इसके लिए जो है लगभग एक किलो मैदा ली है अच्छी क्वालिटी की, और इसमें मोइन डाला जा रहा है। और मोइन जो है घी को पिघलाकर जो है करीब साढ़े तीन सौ चार सौ ग्राम मोइन डाल दिया गया है। और ये बहुत अच्छी आर्ट है कि इसमें जो इसका जो है मैदा जो डो बनाया जाता है बहुत ही सॉफ्ट और बढ़िया बनता है। इसको चेक करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमको कि हमारा मोइन सही पड़ा या नहीं पड़ा, हमें इसे जो है चेक कर लेते हैं और एक मुट्ठी में भर लेते हैं इसे, और मुट्ठी भर के देखते हैं कि क्या ये हमारा मोइन सही बन गया है कि नहीं पड़ा। और देखो ये जो है मोइन सही पड़ गया है और ये इसका डो तैयार करा जा रहा है। डो इसका बहुत जितना बढ़िया डो होगा उतनी उसकी बाहर की पापड़ी अच्छी होगी, और बाहर की पापड़ी अच्छी होने के साथ साथ ये गुजिया उतनी सॉफ्ट और बढ़िया होगी, क्रिस्पी होगी, खाने में स्वादिष्ट होगी। और इसकी छोटी छोटी लोई काट ली जाती हैं और इनकी जो है लोई काट के लोई तैयार कर ली जा रही हैं। और इनको जो है बाद में जो है पूरी तरह बेल कर, और गुजिया के सांचे भी होते हैं और हाथ से बनाई जा सकती हैं, मगर ये श्रीमती जी जो है सांचे की मदद देंगी और जो गुजिया बेल रही है। और गुजिया बेलना भी एक अपने में आर्ट है और ऐसा कोई घर नहीं है जो गुजिया ना बनती हो। होली की ये स्पेशल मिठाई है और गुजिया तैयार की जा रही है। ये गुजिया की बहुत ही अच्छी रेसिपी है। और ये गुजिया के अंदर जो भर के जो है मेवा और मावा का मसाला बना तैयार कर दिया गया है। और ये सांचे हैं इसके, और इसमें जो है इनकी फिलिंग की जा रही है। फिलिंग करके जो है इनको जो है मैदा के आटे से ही थोड़ा सा मैदा के पानी से साइड में लाकर इन्हें चिपका दिया जाएगा। और देखो चिपका चिपक गई हैं। और जो आउटर सरफेस बाहर निकल के आया है उसको हाथ की सहायता से हटा दिया जाएगा। और बहुत ही सुंदर गुजिया की शेप आ रही है, बहुत ही गुजिया सुंदर गुजिया, वाह बहुत सुंदर गुजिया शेप है। इनको बना कर रख लिया जाएगा और थोड़ी देर इनको जो है जब गुजिया तैयार हो जाएंगी तो उनको थोड़ा रेस्ट कराया जाता है। रेस्ट हो रहा है गुजिया को, थोड़ा सा इसको इंतजार करते हैं जिनसे इनकी पपड़ी सूखे ना तो एक चादर ढक दिया जाता है। और चादर ढकने के बाद गुजिया को फ्राई कर लिया जाता है और गुजिया बनकर तैयार है। ये गुजिया बनकर तैयार हैं और इनके अंदर जो है दो बिल्कुल पिंक गुजिया गुजिया से हुई हैं। Thank you for watching my video.